Welcome students. Today we will discuss about second chapter of your science book and the chapter is how do animals take food. Animals अपना food कैसे लेते हैं। हमने लास्ट चैप्टर में आपको बताया था how do plants live, मतलब प्लांट्स किस तरह से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं, किस तरह से अपने लाइफ को सर्वाइव करते हैं। अब हम सेकंड चैप्टर में डिस्कस करेंगे एनिमल्स के बारे में। तो आपने फर्स्ट चैप्टर में ये तो समझ ही लिया था कि जो प्लांट्स होते हैं वो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करते हैं, और आप सिक्स क्लास में पढ़ चुके हैं हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स और ओमनीवोर्स के बारे में, और ये भी पढ़ चुके हैं कि ये तीनों ही टाइप्स हैं हेटेरोट्रॉफ्स की, जो कि बोले जाते हैं एनिमल्स। तो हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करने वाले एनिमल्स को हम बोलते हैं हेटेरोट्रॉफ्स। हेटेरोट्रॉफ्स ऐसे एनिमल्स हैं जो कि अपने फूड के लिए डिपेंड करते हैं अदर प्लांट्स पर और अदर एनिमल्स पर। ये थ्री टाइप की कैटेगरी में डिवाइडेड है, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स और ओमनीवोर्स। हर्बीवोर्स में प्लांट ईटर्स आते हैं, फॉर एग्जांपल काउ। कार्निवोर्स में फ्लैश ईटर्स आते हैं, फॉर एग्जांपल लायन, और ओमनीवोर्स में प्लांट और मीट दोनों खाने वाले आते हैं और उसका एग्जांपल है ह्यूमन बींग्स। तो ह्यूमन बींग्स प्लांट और एनिमल सोर्सेज दोनों से अपना फूड लेते हैं, जो आपने सिक्स क्लास में पढ़ा है। अब देखिए, आप एनिमल्स जो फूड लेते हैं वो कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन्स की फॉर्म में लेते हैं, जो कि एक कॉम्प्लेक्स सॉलिड ऑर्गेनिक मैटर होता है, मतलब जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होते हैं और उनको हमारी बॉडी कॉम्प्लेक्स फॉर्म में यूज़ नहीं कर सकती है, इसीलिए बॉडी उसको चेंज करती है सिंपल फॉर्म में, और सिंपल सॉल्युबल फॉर्म में ही बॉडी उसको एब्जॉर्ब करके यूज़ करती है और उसका यूज़ वो ग्रोथ में और नए सेल्स के डेवलपमेंट में और जो मेंटेनेंस वर्क होता है बॉडी के अंदर, इसमें यूज़ करती है। तो कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन्स ही कॉम्प्लेक्स फूड में आते हैं और इनका यूज़ एनिमल्स अपने न्यूट्रिशन के लिए करते हैं और न्यूट्रिशन का जो ये मोड है, इस मोड को होलोजोइक न्यूट्रिशन बोलते हैं because इसमें आ, कोई भी एनिमल या कोई भी ऑर्गेनिज्म कॉम्प्लेक्स फूड को अपनी बॉडी में लेता है, बॉडी के अंदर ले जाता है और फिर उसे वो सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करता है और उसके बाद उसका उसकी बॉडी में यूज़ होता है। तो होलोजोइक न्यूट्रिशन में ये फाइव स्टेप्स होते हैं जिनके थ्रू जो कॉम्प्लेक्स फूड है वो सिंपल फूड में चेंज होता है और उसका फिर यूज़ होता है और जो भी वेस्ट है वो बाहर निकल जाता है। तो इस होलोजोइक न्यूट्रिशन के स्टेप्स आप अच्छे से समझिए, जिनमें फर्स्ट स्टेप है इंजेशन, सेकंड है डाइजेशन, थर्ड है एब्जॉर्प्शन, फोर्थ है एसिमिलेशन और फिफ्थ है इजेशन। इंजेशन जो प्रोसेस है वो फूड इनटेक की प्रोसेस है, मतलब जब एनिमल बाहर के एनवायरनमेंट में से फूड को जिस प्रोसेस के थ्रू अपनी बॉडी के अंदर ले जाता है उसे इंजेशन बोलते हैं। इंजेशन के बाद डाइजेशन होता है। डाइजेशन में complex food simple soluble form में टूटता है और जिसमें कई सारे केमिकल सब्सटेंसेस, एंजाइम्स हेल्प करते हैं और कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल सॉल्युबल फॉर्म में चेंज कर देते हैं। थर्ड जो स्टेप होता है वो होता है एब्जॉर्प्शन। आफ्टर डाइजेशन जो सिंपल सॉल्युबल फॉर्म होती है फूड की, उसे बॉडी की जो सेल्स हैं वो एब्जॉर्ब करती हैं और उसके बाद फोर्थ स्टेप आता है जो है एसिमिलेशन। जब बॉडी सेल्स न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करती हैं तो उसके बाद वो उसका यूज़ करती हैं, वो अलग-अलग टाइप के केमिकल्स डेवलप करती हैं सेल्स, अपनी ग्रोथ में यूज़ करती हैं, मेंटेनेंस में यूज़ करती हैं। फिफ्थ है पॉइंट स्टेप इजेशन। इजेशन में जो भी फूड अनडाइजेस्टेड रह जाता है और जो फिर एज अ वेस्ट प्रोडक्ट हमारी बॉडी से बाहर निकलता है तो उसे हम बोलते हैं इजेशन। ये होलोजोइक न्यूट्रिशन के फाइव स्टेप्स हैं जो हर एनिमल में होते हैं जिसके अंदर होलोजोइक न्यूट्रिशन होता है। देखिए यहाँ पे इनसाइट में आपको बताया गया है, when you visit a hospital you will often notice patients getting intravenous nutrition. The glucose goes directly to the blood and it utilized by the body cells. जब आप हॉस्पिटल में किसी को देखने जाते हैं तो आपने कभी-कभी नोटिस किया होगा पेशेंट्स के ग्लूकोज चल रहा होता है उस टाइप के न्यूट्रिशन को हम इंट्रावेनस न्यूट्रिशन बोलते हैं because उसमें ग्लूकोज सबसे सिंपल फॉर्म जो होती है फ़ूड की, वो डायरेक्टली ब्लड को सप्लाई किया जाता है और उसको डायरेक्टली बॉडी सेल्स यूज़ कर लेती हैं। इस न्यूट्रिशन को इंट्रावेनस न्यूट्रिशन बोलते हैं। नेक्स्ट अब हम देखेंगे अलग अलग एनिमल्स में किस तरह से इंजेशन होता है। मतलब फ़ूड के बॉडी में अंदर एंटर होने की जो प्रोसेस होती है इंजेशन, वो अलग अलग एनिमल्स में अलग अलग होती है, तो हम वो देखेंगे। सबसे फर्स्ट है अमीबा। अमीबा एक सिंपल यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो कि फ़ूड के चारों तरफ अपने जो फॉल्स फीट होते हैं, मतलब उसका बॉडी स्ट्रक्चर इस टाइप का होता है कि वो फूड के चारों तरफ स्यूडोपोडिया जो उसके फॉल्स फूड फीट होते हैं उनको बाहर की तरफ निकालता है और फूड को चारों तरफ से घेर लेता है और इस तरह वो फूड को इंजेस्ट करता है। पैरामीशियम में उसकी बॉडी पे जो सीलिया लगे रहते हैं, मतलब हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, जो कि फूड पार्टिकल को उसके मुंह तक ले जाने का काम करते हैं और धीरे धीरे उसे स्वीप करते हैं और मुंह तक ले जाते हैं। हाइड्रा में टेंटाकल्स होते हैं, मतलब इस टाइप की सेल्स लगी रहती हैं उन टेंटाकल्स पर। टेंटाकल्स बोल सकते हैं हम, चाबुक जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जो कि स्पेशल टाइप की सेल्स से बने होते हैं, जो कि अगर जो भी उन्हें फूड अपना लेना होता है तो उस एनिमल पर वो उन टेंटाकल्स को थोड़ा उसको घेर लेता है उसको, और आ, उसको जो भी वो प्रे है उसको वो पैरालाइज्ड कर देता है और उसके बाद वो उसे अपने मुंह में ले जाता है। टेंटाकल्स ही पुश करते हैं उसे उसके माउथ में फूड को, और इस तरह से हाइड्रा अपना फूड लेता है। हाइड्रा, पैरामीशियम और अमीबा ये तीनों ही वाटर में रहने वाले एनिमल्स हैं। मॉस्क्यूटो और बटरफ्लाई ये यूज़ करते हैं, इनके पास होता है इस टाइप का माउथ पार्ट, इनके अंदर एक होता है जिसको फीडिंग ट्यूब की फॉर्म में हम बोल सकते हैं, जो कि ब्लड या फिर नेक्टर के सक करने के काम में आता है। तो ये इस तरह से अपने फूड को इंजेस्ट करते हैं। फ्रॉग के अंदर स्टिकी टंग होती है जिसका वो यूज़ करते हैं अपने प्रे को पकड़ने के लिए और उसको अपने मुंह में ले जाने के लिए। डक डक यूज़ करती हैं जो वाटर के ऊपर जो फ्लोट कर रहे होते हैं छोटे छोटे फूड पार्टिकल्स, उनको अपनी जो बीक होती है उसके होल में से अंदर ले जाने में हेल्प जो करते हैं उसके होल्स, उसके हेल्प से वो बीक के जो होल्स हैं उनसे ही फूड को इंजेस्ट करते हैं। और ह्यूमन बींग्स फिंगर्स का, हैंड्स का यूज़ करते हैं फूड को अपने माउथ तक ले जाने के लिए। तो ये इंजेशन इंजेशन के तरीके थे डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स में।
अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अमीबा में होलोजोइक न्यूट्रिशन किस तरह से होता है। तो देखिए इसको हम समझ सकते हैं फोर स्टेप्स से, जिसमें जो थर्ड और फोर्थ स्टेप है उसको एक साथ मिक्स करके लिखा हुआ है। तो ये फाइव स्टेप्स ही हैं। जो थर्ड और फोर्थ स्टेप है वो एक साथ लिखा है, देखिए एब्जॉर्प्शन और एसिमिलेशन। फर्स्ट स्टेप इंजेशन, जिसमें देखिए अमीबा जिस तरह से फूड पार्टिकल को घेरता है आप उसको डायग्राम से समझ सकते हैं। देखिए फूड पार्टिकल उसके पास आया अमीबा के, अमीबा स्यूडोपोडिया जो उसके फॉल्स फीट होते हैं उन्हें चारों तरफ उसके उससे घेर लेता है और फिर धीरे धीरे करके वो उसको बिल्कुल बंद कर लेता है और फूड पार्टिकल जो है वो अंदर ही रह जाता है और वहाँ पे एक फूड वैक्यूल बन जाता है, मतलब एक आ, आ, बोल सकते हैं एक बलून टाइप, मतलब बबल्स टाइप में, एक बबल टाइप में एक स्ट्रक्चर बन जाता है। उसके बाद जो फूड वैक्यूल होता है वो आपको देखिए डाइजेशन में दिख रहा है। इस फूड वैक्यूल के अंदर ये जो फूड है वो टूटता है सिंपलर सब्सटेंसेस में और इसी फूड वैक्यूल के अंदर ही जो अमीबा है वो अपने एंजाइम्स को रिलीज़ करता है और वो इस फूड को सिंपल फॉर्म में चेंज कर देते हैं। फिर एब्जॉर्प्शन और एसिमिलेशन होता है, मतलब फूड जो होता है वो साइटोप्लाज्म जो है अमीबा का उसमें डिफ्यूज़ हो जाता है और उसके बाद जो सेल है अमीबा की वो इसे यूज़ कर लेती है। अब लास्ट में होता है इजेशन, जिसके लिए जो भी फूड अनडाइजेस्टेड रह जाता है वो इस तरह से, जिस तरह से आपको डायग्राम में शो हो रहा है उस तरह से बाहर निकल जाता है। तो ये था अमीबा का डाइजेशन और एसिमिलेशन, एब्जॉर्प्शन, एजेशन और इंजेशन, मतलब ये पांचों स्टेप जो थे वो अमीबा के होलोजोइक न्यूट्रिशन के थे। अब देखिए यहाँ पे हमने डिस्कस किया था एंजाइम्स के बारे में, तो वो डाइजेस्टिव एंजाइम्स आप देखिए येलो बॉक्स में लिखे हुए हैं। हमारी बॉडी में भी एंजाइम्स निकलते हैं, तो एंजाइम्स क्या होते हैं वो समझ लीजिए। एंजाइम्स केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो कि बायो कैटलिस्ट की तरह बिहेव करते हैं। कैटलिस्ट होते हैं जो किसी केमिकल रिएक्शन की स्पीड को बढ़ा देते हैं या केमिकल रिएक्शन के होने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस जो केमिकल रिएक्शन के होने के लिए ज़रूरी होते हैं, उसकी स्पीड को बढ़ा देते हैं, तो ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस को एंजाइम्स बोला जाता है, जो कि खुद रिएक्शन में अनचेंज्ड रहते हैं। मतलब इन एंजाइम्स पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है रिएक्शन का, लेकिन इनकी प्रेजेंस बहुत ज़रूरी होती है। जिस तरह से हमारे माउथ में सेलिवरी एमिलेज होता है और स्टमक में पेप्सिन होता है, जो कि एंजाइम्स हैं। हमारी बॉडी में बहुत सारे एंजाइम्स रिलीज़ होते हैं जो कि बॉडी के अंदर कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट करने में हेल्प करते हैं। तो फ़िलहाल आप यहीं तक अच्छे से इसे समझें पूरी वीडियो को, और जिसके जो भी डाउट हैं वो मुझसे पूछ लें। Thank you.